नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल Lokendra ji ki Remedies में। दोस्तों, आशा करता हूँ आप सुखी, समृद्ध और संपन्न होंगे। उसके साथ साथ खुश रहना बहुत ज़रूरी है। खुश रह, रहने मात्र से कई सारे काम अपने आप बनते हुए चले जाते हैं दोस्तों, क्योंकि जो लोग खुश रहते हैं उनके पास एक मजबूत मनोबल होता है, और जिनके पास मजबूत मनोबल होता है उनके सामने समस्याएं ऐसे भी टिक नहीं पाती और उनका कॉन्फिडेंस काफ़ी मजबूत होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो का विषय एक बहुत ही कारगर विषय है और सरल भी है। जो लोग इस समस्या से दुखी हैं कि उनकी बात उनका पार्टनर मानता ही नहीं है या उनका पार्टनर उनको महत्व नहीं देता है, उसकी उनकी कोई बात सुनता नहीं है, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, वो मित्र हो, संबंधी हो, फैमिली मेंबर हो, कोई भी, ये पर्टिकुलर किसी एक रिलेशन के लिए नहीं है। प्रेमी प्रेमिका हो, जो भी हो, जिसको भी आप अपनी बात मनवाना चाहते हो उसके साथ आप ये उपाय करें, वो आप जैसा बोलोगे वैसा करेगा, आपके ऑर्डर का इंतजार करेगा, वो कभी आपको पलट जवाब नहीं देगा, वो आपकी बात को कभी झुटलाएगा नहीं, वो आपकी हर बात मानेगा, आप जैसा बोलोगे वैसा करेगा। तो ये इसको मजबूत कहा जाए तो एक वशीकरण भी है, और इस क्रिया के द्वारा आप जो चाहो वो सामने वाले से करा सकते हो। ये शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको निवेदन करता हूँ, मेरी चैनल में जो भी नए नए व्यूअर आए हों, मेरी चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। उसके साथ साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आसानी से आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको एक जाम मंत्री आती है, जाम मंत्री गरम मसाले में यूज होती है दोस्तों। आपको किसी भी किराने की या प्रोविजन स्टोर पे आपको मिल जाएगी। जाम मंत्री के बहुत उपयोग होते हैं दोस्तों, पर यहाँ मैं इसको एक वशीकरण के लिए ही मैं आपको बता रहा हूँ। आप जिसका चाहे उसका वशीकरण कर सकते हैं, उसको अन-, अपने अनुसार यूज कर सकते हैं।
पर दोस्तों, शर्त ये है किसी गलत उद्देश्य की पूर्ति के लिए आपको इसका, इस उपाय का उपयोग नहीं करना है। आप उस व्यक्ति से अपने अच्छे काम करना चाहते हैं और कराना चाहते हैं तो ही आप इसका उपयोग करें, वरना तो फिर आप खुद ही पाप के भागी बनेंगे। जाम मंत्री आपको ले आनी है और वो अपने पास रख लेनी है। व्यक्ति को सोते समय, रात को जब जिस व्यक्ति का आपको वशीकरण करना है, जब वो अपने बिस्तर पे सोने जाता है, उस टाइम पे आप किसी भी तरह किसी में भी मिला के थोड़ी सी जाम मंत्री उसको खिला दो और उसके बाद वो उसको निद्रा आ जाती है और पूरी तरह वो सोया भी नहीं है। अर्ध निद्रा अवस्था में जब वो व्यक्ति चला जाए तब आप उसको अपनी बात बोलें। आप जो बोलोगे उसको वो बात वो सुबह उठ के वही काम करेगा। वो जो भी आप बोल देंगे। इस क्रिया के द्वारा कितने लोग जो शराब पीते हैं और उनकी फैमिली उनसे परेशान है और वो उनसे शराब छुड़ाना चाहती है फैमिली, और वो शराब नहीं छोड़ रहे हैं, तो जामंत्री खिलाने के बाद आपको रात को अर्ध निद्रावस्था में उस व्यक्ति को बोलना है कि आप शराब नहीं पिएंगे, कल से आपको शराब नहीं पीना है। वो व्यक्ति सुबह उठ के वो शराब नहीं पिएगा, वो शराब छोड़ देगा। इसी तरह से आप किसी काम को करने का उसको बोलते हैं, वो सुबह उठ के वही काम करेगा। आप जो बोलेंगे वो आपकी हाँ में हाँ मिलाएगा, वो आपकी किसी भी बात का विरोध नहीं कर सकता। तो चलिए दोस्तों, ये क्रिया करने लायक है, कारगर है। इसको करने या समझने में आपको कहीं कोई दिक्कत होती है तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में पूछें अवश्य। नमस्कार दोस्तों।